जालना हिंसा मामले में 40 गिरफ्तार, SP को छुट्टी पर भेजा गया, कई जिलों में बंद का ऐलान। MAHARASHTRA के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के आश्वासन के बाद भी जालना हिंसा को लेकर आज रविवार को राज्य के कई जिलों में बंद का ऐलान किया गया। जालना में MARATHA आरक्षण के दौरान हुए LATHICharge के बाद अब तक 19 एसटी की बसों में तोड़फोड़ हुई है। जालना, लातूर, संभाजीनगर, धराशिव जिलों में एसटी बसों को तोड़ा और जलाया गया। एसटी महामंडल को तोड़फोड़ के चलते अब तक चार करोड़ का नुकसान हुआ है। वहीं जालना के SP तुषार डोसी को छुट्टी पर भेजा गया। पिछले कुछ दिनों से हुई हिंसा के बाद उन्हें छुट्टी पर भेजा गया। जालना हिंसा मामले में 40 लोग गिरफ्तार। जालना में हुई कल हिंसा मामले में POLICE ने 40 लोगों को किया गिरफ्तार। सूत्रों ने बताया कि जालना में MARATHA आंदोलनकर्ता पहले रास्ता रोको करने वाले थे, लेकिन POLICE ने उन्हें ऐसा नहीं करने दिया। इसके बाद POLICE ने पाँच से छह आंदोलन आयोजकों को सीआरपीसी की धारा एक सौ उनचास के तहत नोटिस दी और आंदोलन कर रास्ता रोकने पर कानूनी कार्रवाई की चेतावनी दी थी। इसके बाद MARATHA आंदोलन करने वाले और आक्रामक हो गए और उन्होंने पथराव शुरू कर दिया। POLICE ने इस मामले में आयोजकों के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की है। फिलहाल सभी फरार हैं। उद्धव ने की MARATHA ओबीसी आरक्षण की मांग। वहीं MAHARASHTRA के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और अशोक चव्हाण ने जालना दौरे के बाद MARATHA आरक्षण की मांग की है। shivsena यूबीटी के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे ने शनिवार को मांग की कि केंद्र सरकार संसद के आगामी विशेष सत्र में MARATHA और अन्य पिछड़ा वर्गों ओबीसी को आरक्षण देने के लिए विधेयक पारित करे। उद्धव ठाकरे ने शनिवार शाम को जालना का दौरा किया और राज्य के गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस के इस्तीफे की मांग की। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को एक ऐसा कानून लाना चाहिए जिससे MARATHA समुदाय को आरक्षण मिल सके और प्रदर्शनकारियों के खिलाफ दर्ज मामले रद्द कर दिए जाएं। LATHICharge को लेकर उद्धव ने सरकार को घेरा। shivsena यूबीटी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए ठाकरे ने MAHARASHTRA के जालना में शुक्रवार शाम को MARATHA आरक्षण की मांग कर रहे प्रदर्शनकारियों पर POLICE द्वारा LATHICharge किए जाने को सरकार की क्रूरता करार देते हुए उसे आड़े हाथ लिया। उन्होंने सवाल किया, POLICE कैसे बिना किसी के निर्देश पर ऐसा व्यवहार कर सकती है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन अधिनियम 2023 का संदर्भ देते हुए ठाकरे ने कहा कि जब सुप्रीम कोर्ट केंद्र सरकार के खिलाफ फैसला देता है तो वह संसद में कानून पारित करती है। संसद का विशेष सत्र बुलाने के फैसले का स्वागत। MAHARASHTRA के पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा, मैंने संसद का विशेष सत्र बुलाने के केंद्र सरकार के फैसले की निंदा की थी, लेकिन अब मैं इसका स्वागत करूंगा, बशर्ते पहले वह इस विशेष सत्र में MARATHA, धांगर और ओबीसी को आरक्षण दें। उन्होंने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस एवं अजीत पवार को आड़े हाथ लेते हुए कहा कि सरकार के किसी प्रतिनिधि के पास जालना में जाकर प्रदर्शनकारियों से मिलने का समय नहीं है।
ठाकरे ने केंद्र को हिंदू विरोधी करार दिया, क्योंकि केंद्र ने 18 से 22 सितंबर को गणेश उत्सव के दौरान संसद का सत्र बुलाया है। उन्होंने कहा, परिवार प्रणाली हिंदू परंपरा है, पहले अपने परिवार को संभालो और फिर दूसरे के परिवार के बारे में बात करो। विपक्षी दलों के गठबंधन india की शुक्रवार को मुंबई में संपन्न तीसरी बैठक के बाद ठाकरे ने कहा कि विपक्ष गठबंधन में लड़ेगा और मित्र परिवारवाद को हराएगा। 40 पुलिसकर्मी और कई प्रदर्शनकारी घायल। POLICE ने शुक्रवार को औरंगाबाद से लगभग 75 किलोमीटर दूर अंबाद तहसील से धुले सोलापुर रोड पर अंतरवाली सारथी गांव में हिंसक भीड़ को तितर बितर करने के लिए LATHICharge किया और आंसू गैस के गोले छोड़े थे। अधिकारियों ने बताया कि मनोज जारांगे के नेतृत्व में प्रदर्शनकारी मंगलवार से ही गांव में MARATHA समुदाय के लिए आरक्षण की मांग को लेकर भूख हड़ताल कर रहे थे। उन्होंने बताया कि स्थिति तब बिगड़ी जब चिकित्सकों की सलाह पर POLICE ने जारांगे को अस्पताल में भर्ती कराने की कोशिश की। वहां भड़की हिंसा के दौरान करीब 40 पुलिसकर्मी और कई प्रदर्शनकारी घायल हो गए। कई बसों में आग लगा दी गई।